YouTube channel friend zone biology पे। आज हम BIOLOGY की जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ आती है वो नामकरण, नॉमेनक्लेचर। पहली बार नामकरण जो साइंटिस्ट देते हैं किसी पर्टिकुलर, जैसे मान के सोचो कोशिका का नाम सबसे पहले किसने दिया, जंतु कोशिका द्रव्य का नाम किसने दिया, तो एक इत्यादि का जो नामकरण है वो सबसे पहले किसने दिया, हम इसकी आज बात करते हैं। तो पहला लेक्चर है और जो लेक्चर जब बहुत ही इफेक्टिव होने वाला है तो वीडियो स्किप मत कीजिएगा, पूरा लेक्चर देखिएगा। तो सबसे पहले बात करते हैं कोशिका। तो कोशिका की जो सबसे पहला नाम किसने दिया था, तो कोशिका को सबसे पहले नाम, जैसे हम जानते हैं कि सबसे पहले खोजा भी किसने था, रॉबर्ट हुक ने खोजा था। कोशिका को रॉबर्ट हुक ने खोजा था पहली बात। फिर सेकंड नंबर पे आता है जंतु कोशिका द्रव्य, मतलब एनिमल साइटोप्लाज्म। ये शब्द किसने दिया था, ये दिया था परकिंजे नामक साइंटिस्ट ने। तो सबसे पहले किसने खोजा था, परकिंजे नामक साइंटिस्ट ने एनिमल, एनिमल साइटोप्लाज्म को खोजा था। उसके बाद में नेक्स्ट आता है हमारा पादप कोशिका द्रव्य। पादप कोशिका द्रव्य मतलब प्लांट साइटोप्लाज्म। साइटोप्लाज्म मतलब वो होता है जो न्यूक्लियस के बाहर और हमारा जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बीच जो एक लिक्विड द्रव भरा होता है उसे हम साइटोप्लाज्म कहते हैं। तो इसको सबसे पहले किसने दिया था, इसको सबसे पहले दिया था नाम जो था वो वॉन मोहाल नामक साइंटिस्ट ने इसको दिया था। उसके बाद में नेक्स्ट आता है केंद्रक। केंद्रक की खोज भी किसने की थी, ये रॉबर्ट ब्राउन ने खोजा था और नाम भी केंद्रक सबसे पहले किसने दिया था, रॉबर्ट ब्राउन ने दिया था। उसके बाद में आता है सार्कोड नाम किसने दिया था, सार्कोड शब्द किसने दिया था, तो सार्कोड शब्द है ये सबसे पहले ये डुजार्डिन ने जीव द्रव्य को सार्कोड कहा था। डुजार्डिन नामक साइंटिस्ट ने साइटोप्लाज्म को, सॉरी प्रोटोप्लाज्म को, जीव द्रव्य को सार्कोड कहा था। क्लियर। उसके बाद में नेक्स्ट आता है हमारा गुणसूत्र क्रोमोसोम। तो क्रोमोसोम शब्द जो था वो वाल्डेयर नामक साइंटिस्ट ने दिया था। और गोल्जी बॉडी जो या गोल्जी कॉय का नाम सबसे पहले वो कैमिलियो गोल्गी ने खोजा था और कैमिलियो गोल्गी ही ने नाम दिया था। उसके बाद में आता है माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया ने नाम माइटोकॉन्ड्रिया जो था वो बेंडा ने दिया था और माइटोकॉन्ड्रिया की खोज जो थी वो कोलिकर ने की थी। किसने की थी? कोलिकर नामक साइंटिस्ट ने खोजा था। अल्टमान ने इसे बायोप्लास्ट कहा था। अल्टमैन ने इसे बायोप्लास्ट कहा था, बायोप्लास्ट कहा था। और सी बिंडा ने माइटोकॉन्ड्रिया नाम दिया था। कभी कभार ये क्वेश्चन आ जाता है TGT PGT में। उसके बाद में आता है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, जिसे हम अंतःपदवी जालिका भी कहते हैं। इसकी जो खोज थी वो के आर पोर्टर ने ही थी, थी के आर पोर्टर ने की थी। और इसका जो नाम था वो भी किसने दिया था, पूरा नाम है के आर पोर्टर। उससे पहले छूट गया राइबोसोम। तो राइबोसोम जो है वो किसने दिया था, वो पैलेट नामक साइंटिस्ट ने राइबोसोम खोजा, नाम दिया था।
सबसे पहले किसने देखा था? रॉबिन्सन एंड ब्राउन ने देखा। तो एनिमल में किसने खोजा था? पैलेट नामक साइंटिस्ट ने खोजा था। इसके साथ साथ में क्लाउडे एंड या पैलेट जो भी साइंटिस्ट हैं। उसके बाद में नेक्स्ट आता है हमारा सेंट्रियोल। नेक्स्ट आता है सेंट्रियोल। सेंट्रियोल को सबसे पहले किसने नाम दिया था? वॉन बेंडन नामक साइंटिस्ट ने। तो वॉन बेंडन नामक साइंटिस्ट ने सबसे पहले सेंट्रियोल नाम दिया था। उसके बाद में माइटोसिस। माइटोसिस का मतलब जिनमें क्रोमोसोम की जो संख्या होती है बनने वाली कोशिका की बिल्कुल समान होती है। मतलब मान के सोच लो, या अगर 16 वाली कोशिका डिवाइड होकर एक नई वाली बन रही तो वो 16 क्रोमोसोम वाली ही कोशिका बनेगी। तो सम, इसे हम बोलते हैं समसूत्री विभाजन। समसूत्री विभाजन का मतलब होता है समान। तो ये सबसे पहले नाम दिया था, ये दिया था फ्लेमिंग नामक साइंटिस्ट ने। तो सबसे पहले फ्लेमिंग ने माइटोसिस शब्द दिया था। माइटोसिस शब्द जो था वो फार्मर एंड मूरे ने दिया था। खोज भी पूछ लेते हैं तो फार्मर एंड मूरे ने मियोसिस शब्द दिया था। उसके बाद में unit membrane model, unit membrane किसे, ये किसने कहा था? ये क्यूवियर नामक साइंटिस्ट ने कहा था। तो ये हो गया। उसके बाद में कुछ और हैं। उसके बाद में नेक्स्ट आता है हमारा न्यूक्लियोप्लाज्म। नेक्स्ट आता है न्यूक्लियोप्लाज्म। तो न्यूक्लियोप्लाज्म जो है वो सबसे पहले स्ट्रासबर्गर ने कहा। Prophase, metaphase, anaphase and telophase, ये हमारे माइटोसिस एंड मियोसिस दोनों की स्टेजेस हैं, prophase, metaphase, anaphase and telophase. Meiosis में क्या होता है? प्रोफेज फर्स्ट और प्रोफेज सेकंड में बट जाता है, दो बार वो डिवीजन होता है। एक बार मियोसिस मतलब क्रोमोसोम की संख्या आधी होती है, उसके बाद में सेकंड जो होता है वो एज it is mitosis जैसा ही होता है। तो प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टीलोफेज ये किसने बोला था? ये भी स्ट्रासबर्गर ने कहा था। उसके बाद एंजाइम जो है, एंजाइम जो है वो कुहने ने कहा। एंजाइम जो शब्द है वो कुहने ने दिया। प्रोटीन मुल्डर नामक साइंटिस्ट ने कहा। विटामिन फंक ने दिया या फुंक भी कहते हैं। और जीव विज्ञान, तो जीव विज्ञान को हम लोग जानते हैं ये लैमार्क और ट्रेविरेनस, ट्रेविरेनस नामक साइंटिस्ट ने कहा उस सबसे पहले। उसके बाद में फाइलम एंड सब फाइलम का जो कॉन्सेप्ट था वो या शब्द किसने दिया था? ये क्यूवियर नामक साइंटिस्ट ने कहा। क्लास ऑर्डर ये भी किसने कहा था? ये लीनियस साहब ने कहा। और इससे पहले छुट छुट गया सॉरी, जीव विज्ञान वो लैमार्क ने कहा। Phylum and sub phylum Cuvier नामक साइंटिस्ट ने कहा। क्लास एंड ऑर्डर लीनियस ने कहा। वंश और स्पीसीज ये जॉन रे जॉन रे नामक साइंटिस्ट ने कहा। तो स्पीसीज टर्म पूछ लिया जाता है, काफ़ी मोस्टली क्वेश्चन है कि species term was given by, तो जॉन रे नामक साइंटिस्ट ने स्पीसीज या जीनस कहा। उसके बाद में न्यूक्लिक अम्ल ये अल्टमैन ने कहा।
नाम दिया। उसके बाद में पेरीप्लास्ट, ये भी अल्टमैन ने ही पेरीप्लास्ट भी नाम दिया था। उसके बाद में नेक्स्ट आता है ब्राउनियन मूवमेंट। जो कणों की ब्राउनियन मूवमेंट होती है उसको सबसे पहले किसने किया? तो रॉबर्ट ब्राउन ने ही। तो रॉबर्ट ब्राउन के ही नाम पे इनका नाम ब्राउनियन गति या ब्राउनियन मूवमेंट रखा गया। उसके बाद में एंटमीबा जो है वो लैम्बल ने नाम दिया था। एंटमीबा जो नाम था लैम्बल ने दिया था। खोज किसने की थी? लैम्बल एंड लोच नामक साइंटिस्ट दोनों लोग थे, लेकिन नाम जो एंटमीबा था वो किसने दिया था? लैम्बल नामक साइंटिस्ट ने दिया। उसके बाद में हिस्टोलॉजी। हिस्टोलॉजी में क्या होता है, हम ऊतकों का अध्ययन करते हैं। ऊतकों का अध्ययन क्या कहलाता है? हिस्टोलॉजी कहलाता है। और ये हिस्टोलॉजी टर्म था सबसे पहले, ये मेयर नामक साइंटिस्ट ने दिया था। उसके बाद में आता है इकोलॉजी। इकोलॉजी मतलब पारिस्थितिकी। ये शब्द किसने दिया था? तो ये हैकल साहब ने दिया था, अर्नेस्ट हैकल ने। उसके बाद में हेट्रोजाइगस एंड होमोजाइगस जो है शब्द, ये किसने दिया था? ये बेटसन ने दिया था। और इनका एक चौखाना विधि भी पढ़ते हैं, ये दोनों एक साइंटिस्ट ने दिया था जिसे बोलते थे बेटसन एंड पुनेट चौखाना स्क्वायर। उसके बाद में नेक्स्ट आता है हमारा एलेलोमॉर्फ। एलेलोमॉर्फ ये किसने दिया? ये भी बेटसन साहब ने दिया था। हार्मोन जो सबसे पहले वो स्टर्लिंग नामक साइंटिस्ट ने कहा। प्रोटोजोआ था वो गोल्डफस ने सबसे पहले नाम दिया था, तो गोल्डफस ने सबसे पहले टर्म प्रोटोजोआ नाम दिया था। उसके बाद में रॉबर्ट ग्रांट ने पोरीफेरा दिया नाम, रॉबर्ट ग्रांट ने पोरीफेरा नाम दिया था। लास्ट में 2016 वाले पेपर में ब्रायोफाइटा नाम पूछ लिया गया था, जो ब्राउन नामक साइंटिस्ट ने दिया था। वैसे ही हो सकता है जो आने वाला एग्ज़ाम होगा TGT PGT, उनमें से एक क्वेश्चन इसमें से मिल जाएगा आपको। उसके बाद में पैराजोआ, पैराजोआ ये किसने कहा था? ये सोलस नामक साइंटिस्ट ने कहा था। सीलेंट्रेटा सबसे पहले किसने कहा? तो ल्यूकॉट ने सीलेंट्रेटा नाम दिया। एनिलिडा लेमार्क ने दिया और मोलस्का जॉन्स्टन ने दिया। जॉन्स्टन नामक साइंटिस्ट ने क्या कहा? मोलस्का शब्द दिया था। एनिलिडा लेमार्क ने दिया, सीलेंट्रेटा ल्यूकॉट ने दिया, पैराजोआ सोलास ने दिया। उसके बाद में नेक्स्ट आता है हमारा आर्थ्रोपोडा। तो आर्थ्रोपोडा जो नाम था वो जैकब क्लेन नामक साइंटिस्ट ने दिया। उसके बाद में सॉरी वॉन शील्ड नामक साइंटिस्ट ने आर्थ्रोपोडा नाम दिया। इकाइनोडर्मेटा जो नाम है वो जैकब क्लेन ने दिया और जो कॉर्डेटा नाम है वो बेलफोर ने दिया। तो आशा करते हैं वीडियो आपको बहुत हेल्पफुल लगी होगी। अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन को दबाएं, जैसे हम वीडियो अपलोड करेंगे उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जो जल्दी आपको मिलेगा बहुत ही हेल्पफुल वीडियो के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।